नमस्कार, मैं हूं Neeraj Mehra और आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम मुद्दा है गर्म। मुद्दा है गर्म में हम बात करेंगे कर्ज का बढ़ता मर्ज। जी हां, पिछले कुछ दिनों से आर्थिक मंदी के चलते देखा यह जा रहा है कि जिन लोगों ने कर्ज लिया था, भले ही वो घर बनाने के लिए लिया हो, भले ही वो अपना बिजनेस चलाने के लिए लिया हो, लेकिन कर्ज का मर्ज जो है लगातार बढ़ता जा रहा है। पहले किसानों की आत्महत्याओं के किस्से सुनते थे, अब जो बिल्डर्स थे जिन्होंने बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स खड़े किए हैं उन पर लगातार कर्ज का जो है दबाव बढ़ता जा रहा है और ऐसे में वो भी आत्महत्या की राह पर बढ़ते जा रहे हैं। आर्थिक मंदी का कहीं ना कहीं इन पर असर है। इन सब बातों पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है प्रॉपर्टी कारोबारी है गोड साहब, आपका बहुत बहुत है अजीत जी, और बैंकिंग अधिकारी रहे हैं, बैंक के पूर्व में अधिकारी रहे हैं अशोक सोगानी साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सोगानी साहब और गोड साहब, जिस तरह की आर्थिक मंदी का दौर है, पहला सवाल मेरा गोड साहब से है। अजीत जी, क्या लगता है ये जो सुसाइड हो रहे हैं, क्योंकि पहले जो प्रॉपर्टी कारोबार था बहुत बूम पर था, लोगों ने बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स खड़े कर दिए, बड़ी बड़ी कॉलोनियाँ काट दी, लेकिन अब वो माल बिक नहीं रहा है, बैंकों से कर्जा लेना उनकी मजबूरी रही, सामाजिक स्टेटस उन्होंने इतना बढ़ा लिया कि वो भी अब एक प्रतिष्ठा का सवाल बन गया और ऐसी स्थिति में वो इस ओर कदम बढ़ा रहे हैं। आपको क्या लगता है वाकई में कहीं ना कहीं आर्थिक मंदी का असर जो है आपके बिजनेस पर पड़ा है, आप लोगों के कारोबार में पड़ा है और कितना प्रभाव पड़ा है?
पहले तो नमस्कार नीरज जी, आपका आभार, सोगानी जी का आभार, आपने मुझे इस मंच पे आमंत्रित किया। जैसा कि आपने बताया, प्रभाव बहुत पड़ा है और स्पेशली प्रॉपर्टी व्यापार पे इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा है। हम लोग अगर थोड़े पिछले समय पे चलें, डिमोनेटाइजेशन के टाइम पे, क्योंकि प्रॉपर्टी में जैसा आप और हम जानते हैं कि कैश का व्यवहार थोड़ा ज़्यादा होता है, तो उस समय से ही प्रभाव पड़ा है। और दूसरा, जैसा आप तीन चार दिन में हमने जो न्यूज़ में देखा कि एक परिवार ने सामूहिक रूप से आत्महत्या करी, बड़ा ही खेद और दुख का विषय है ये। आ, लेकिन कहीं ना कहीं मैं इसको इसके लिए पीछे सरकार की कोई नीतियाँ को जिम्मेदार मानता हूँ और कहीं ना कहीं इसमें महत्वाकांक्षा भी जुड़ी हुई है व्यापारी की। जैसे कोई व्यापारी किसी एक ऊंचाई पर पहुंच जाता है तो वो चाहता है कि उससे और ऊंचाई अपन प्राप्त करें, तो उसके चलते और जो उन्होंने मार्केट से जो भी अपन लेन देन करते हैं, और चूंकि प्रॉपर्टी का व्यापार अभी मंदी के दौर से गुजर रहा है, तो उनकी जो माल जिसे अपन कहें फ्लैट के रूप में या प्लॉट के रूप में, वो नहीं निकल पाए और वो थोड़ा प्रेशर में आ गए और जो उनके कर्जदारों का जो तकादा था वो झेल नहीं पाए। तो बड़ा ही मैं कहूँगा ऐसे दुर्भाग्यपूर्ण कदम परिवार की तरफ से था। लेकिन मैं इसमें सरकार और गवर्नमेंट का भी रुझान चाहूँगा कि सरकार को चाहिए कि जैसे अभी भी कई बिल्डर, कई कॉलोनाइज़र जिन्होंने अपने क्षेत्र में काम करके रखा हुआ है, जिनके प्रोजेक्ट अभी लंबित हैं या जिनके प्रोजेक्ट अभी नहीं बिके हैं, और तो सरकार को उनको भी थोड़ा रिलैक्स करना चाहिए इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियली या कुछ कोई वार्ता या ऐसा करके उनको कोई टाइम की मोहलत जिसे कहें अपन, इन परिप्रेक्ष्य।
बिल्कुल सही कहा गौर साहब, कहीं ना कहीं थोड़ी सी पॉलिसीज में कुछ जो, जो है सुधार करना चाहिए ताकि कहीं ना कहीं रियायत मिल सके और जो प्रोजेक्ट्स उनके अटके हुए हैं, जो कर्ज उन पर बढ़ा हुआ है, उसको चुकाने में कुछ रियायत बैंक भी दे और सरकार भी कुछ पॉलिसीज में रियायत दे, तो शायद जो लोग इसमें फंसे हुए हैं, जो लोग इस समय जो आर्थिक मंदी की मार झेल रहे हैं, वो कुछ करने की उनकी हिम्मत हो सके।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
सोगानी साहब, आपको क्या लगता है ऐसा आर्थिक मंदी का जो असर है बैंकिंग उस पर भी है, और बैंक्स जो कर्ज देती है उसकी वसूली में भी क्या किसी व्यक्ति की, कोई संस्था की परेशानी के वक्त उसको कुछ रियायत देने का प्रावधान है या नहीं है? सोगानी साहब।
देखिए, जो ये मंदी का असर आ रहा है, विशेष तौर से पिछले छः महीने में केंद्रीय सरकार की दो नीतियों ने झकझोर के रख दिया है पूरे हिंदुस्तान को। पहले तो नोटबंदी ने और फिर दूसरा जीएसटी ने। इन दो कारणों की वजह से जो व्यक्ति पहले काला धंधा करते थे या टैक्स की चोरियां करते थे, उन पे अंकुश लगा है। दो नंबर का जो धन बिल्डर्स यूज़ करते थे या आतंकवादियों का जो पैसा इसमें आ रहा था, उन सब पे अंकुश लगा है। तो ये देखिए कि इस पे असर तो आना ही था, लेकिन ये सब कुछ टेम्परेरी है। अगले पाँच छः महीने के बाद में स्थितियां बहुत अच्छी होंगी और हम वापस उसी तरह से अर्थव्यवस्था को देखेंगे। फिलहाल थोड़ा सा इम्पैक्ट आया हुआ है। अब जहाँ तक सवाल है कि इन्होंने जो फ्लैट्स बैंक से कर्जा लेकर के बिल्डर्स ने बनाए हुए हैं, उन पर ब्याज चढ़ रहा है और खरीदार मौजूद नहीं है, तो इसी स्थिति में बिल्डर्स की आर्थिक स्थिति को, उसके जो बिल्डिंगें वगैरह जो भी उसकी जो प्रॉपर्टियां हैं, उनको देख करके पेमेंट्स का रेट शेड्यूल करने के लिए बैंकें हमेशा तत्पर रहती हैं।
जी।
बहुत ही आखिरी आखिरी एक जो है वो समझा जाता है कि ये कोर्ट केस हो या उसके ऊपर कोई प्रॉपर्टी वगैरह सीज की जाए, ये आखिरी एक वो है तरीका है। इसके पहले बैंकें काफ़ी समय देती है बिल्डर्स को भी और दूसरे लोगों को भी कि वो अपना हिसाब किताब सही करके समय पे किस्तें चुका दें और नहीं चुक, वो सब परिस्थितियों को चेक करते हैं, देखते हैं, सब समझते हैं, वो भी आखिर मानव ही हैं, बैंक में जो बैठे हुए अधिकारी हैं, उन सब परिस्थितियों को देख के वो अपने उनके जो लोन्स लिए हुए हैं उनको हमेशा रीशेड्यूल करने के लिए तैयार रहते हैं।
बिल्कुल, बहुत सही बात और सटीक बात कही आपने सोगानी जी कि बैंक की बैंक में भी मानव बैठे हैं, आदमी बैठे हैं और कहीं ना कहीं रियायत देने का प्रयास वो करते हैं, लेकिन मुझे लगता है लोगों को जानकारी का अभाव नहीं है। गौड़ साहब, मुझे लगता है जो बड़े बिल्डर्स थे वो तो शायद इनसे ज़्यादा परेशान नहीं है, वो अपने आप को सर्वाइव कर रहे हैं, लेकिन जो छोटे मजोरे लोग थे जिन्होंने काम स्टार्ट किया, सबसे ज़्यादा मार उन्हीं पर पड़ी है शायद।
जी। जी नीरज जी, आपने बहुत सही कहा, मैं यही उठाना चाह रहा था पॉइंट। जैसे कि आपने बताया कि बड़े बिल्डर्स या बड़े कॉलोनाइजर्स जो हैं वो तो गवर्नमेंट की पॉलिसी से अवेयर हैं या गवर्नमेंट की बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन उनके लिए खुले हैं लोन के लिए, मॉर्गेज लोन के लिए। पर जो छोटे व्यापारी हैं प्रॉपर्टी में, जो प्लॉटिंग की कोई स्कीम या कुछ और करना चाहते हैं, उनके लिए गवर्नमेंट की कोई स्कीम नहीं है। और मोस्टली जो छोटे व्यापारी हैं उनको financial institution as a defaulter देखते हैं, तो उनको फिर प्राइवेट जो फाइनेंसर्स होते हैं उनसे मोटी इंटरेस्ट पे रकम लेके अपने काम को अंजाम देना होता है। और कोई भी छोटा व्यापारी हो बड़ा व्यापारी हो कभी नहीं चाहता कि किसी के पैसे खाए या नहीं चुकाने की इंशा रखता हो। लेकिन परिस्थितियाँ मार्केट की मंदी का दौर या अपन कहें जो भी पॉलिसियाँ हैं उसके चलते अगर वो नहीं चुका पाता है तो उस तकादे को वहन नहीं कर सकता है, तो इस तरह के कदम होते हैं। तो इसमें भी अगर इस तरह की परिस्थिति आती है तो सरकार को कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या एनबीएफसी के माध्यम से छोटे व्यापारियों के लिए भी कोई पॉलिसी या आ, लानी चाहिए मेरे को लगता है, ताकि क्योंकि ये कहीं किसी एक श्रृंखला की शुरुआत तो नहीं है। जैसा कि हम पिछले टाइम में देखें हैं, किसी टाइम पे किसानों के आत्महत्याओं केस आए हैं ड्यू टू फसल खराब होना, उनको नॉलेज नहीं होना इंश्योरेंस की, फसल इंश्योरेंस के लिए, तो कहीं ये कोई श्रृंखला की शुरुआत तो नहीं है। इस माध्यम से मैं कहना चाहूँगा।
बहुत ही गंभीर बात कही है आपने अजीत जी कि कहीं ये श्रृंखला की शुरुआत तो नहीं है, क्योंकि किसानों की आत्महत्या से पूरा देश विचलित है। देश के कई प्रदेशों में लगातार किसान जो कर्जे के चलते आत्महत्याएं कर रहे हैं। राजस्थान में भी किसान लगातार सरकार से कर्ज माफी की मांग कर रहे हैं, आबियाना शुल्क तक नहीं चुकाया जा रहा है उन लोगों से।
जी जी
तो ऐसी स्थिति में सरकार को कुछ न कुछ पॉलिसी ऐसी बनानी चाहिए ताकि छोटे व्यवसायी भी सर्वाइव कर सके। सोगानी साहब, बहुत सारे
बिल्कुल।
देखिए, मैं बताऊँ आपको,
लोग सो, सो, हाँ सोगानी साहब, बहुत सारे लोग निजी फाइनेंसरों से फंसे हुए हैं।
छोटे व्यवसायी हैं, छोटे व्यवसायी हैं, वो जो बिल्डर्स की बात करें तो एक सही ढंग से ना तो वो कोई लैंड परचेज करते हैं, उनके टाइटल सही नहीं होते और भी कई उनकी खामियां रहती हैं, तो कई बार वो बैंक में लोन नहीं ले पाते हैं।
जी। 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 जी।
और उनके क्लाइंट्स भी वो ऐसे ही तरीके के मिलते हैं, कस्टमर्स, जो कि नीचे तबके के होते हैं और वो ऐसी प्रॉपर्टियां खरीद लेते हैं जिनके टाइटल्स ठीक नहीं होते। जो पढ़े लिखे लोग हैं वो बड़े बिल्डर्स के साथ या ऐसे बिल्डर्स से ही सौदा करते हैं जिनकी टाइटल डीड सही होती है प्रॉपर्टी की, और वो फिर बैंक में आराम से अपना लोन वगैरह करा लेते हैं।
लेकिन
तो ऐसे जो छोटे व्यवसायी हैं उनको दो तरफ से मार पड़ती है। एक तो जहाँ से उन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी है वहाँ से मार पड़ती है कि वो बिके ना बिके क्योंकि टाइटल सही नहीं है। उधर जो उनका जो खरीदार है वो एक बार आधा पैसा दे देता, आधा पैसे के लिए वो भागता फिरता है क्योंकि उसको बैंक से तो लोन मिल नहीं सकता। तो इस तरीके से दोनों ही परेशान रहते हैं, छोटे आदमी तो वो बिल्डर हो चाहे वो चाहे वो खरीददार।
और ऐसी स्थिति में सोगानी साहब, जो प्राइवेट निजी फाइनेंस कंपनियां होती है वो भरपूर शोषण करती है प्रॉपर्टी कारोबारियों का भी और जो उस पर प्रॉपर्टी खरीदता उस व्यक्ति का भी। वो पहले से ही दोनों परेशान होते हैं।
बिल्कुल सही कहा मेहरा साहब आपने, बिल्कुल सही सटीक बात कही आपने कि ये ऐसा ही होता है कि दो चक्की के दो पार्टों के बीच में दोनों ही पिसते रहते हैं।
इन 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 जो निजी कंपनियां हैं, निजी फाइनेंस कंपनियां हैं जो ब्याज भी बहुत ज़्यादा मोटा वसूलती है, इन पर भी कोई अंकुश हो सकता है क्या सरकार का?
तो बाकी बड़े बिल्डर्स की कोई दिक्कत जी, वो तो दो रुपए से
क्योंकि ये फाइनेंस कंपनियां होती है कहीं ना कहीं तो इनसे निर्देशित होती है।
उन पे अंकुश इतना ही है कि बहुत ज़्यादा ब्याज, जैसे दो रुपये सैकड़े तक तो लगा सकते हैं, चौबीस परसेंट तक तो, तो उससे ऊपर जाते हैं तो थोड़ा आरबीआई की गाइडलाइंस के विरुद्ध रहता है, उन पे अंकुश भी रहता है। लेकिन मजबूरन जो है आदमी कई बार बगैर लिखा पढ़ी के और के इस तरीके से सौदे कर लेता है कि कागजों में तो चौबीस परसेंट अट्ठारह परसेंट के बीच में ब्याज लिख लेते हैं, बाकी वो ऊपर से ले लेते हैं, एक किस्त पहले ले लेते हैं, वो कर लेते हैं, उस तरीके से उनके ब्याज तो तीन रुपये सैकड़ा तक पड़ जाता है।
बिल्कुल
तो ऐसे व्यक्तियों से लोन लेने के बाद में जो खरीदार है प्रॉपर्टी का, वो चुका नहीं पाता और फिर बहुत ज़्यादा आगे परेशान हो जाता है कि किस्तें चुकती नहीं है। और जब किस्तों को लेने के लिए एनबीएफसी के जो आदमी जाते हैं तो भागता फिरता है, छुपता फिरता है। तो ऐसे काम क्यों करते हैं लोग, ये समझ में नहीं आता।
बिल्कुल बहुत गंभीर विषय उठाया आपने कि ऐसा काम क्यों करते हैं, लेकिन सबकी अपनी अपनी मजबूरियां हैं, सबके अपने अपने, क्योंकि सरकार की पॉलिसीज़ के अनुसार सबको जो अगर सरकारी जो आवास अगर सही दरों पे मिल जाए, भूखंड सही दरों में मिल जाए, तो आम आदमी जो गरीब तबका है वो भी शायद इन प्रॉपर्टी डीलर्स के चक्कर में या चुंगल में नहीं फंसे। लेकिन जब उसको हाउसिंग बोर्ड से, जेडीए से कोई नहीं मिलता है तो ऐसी स्थिति में सोसाइटी की ज़मीन देखता है, सोसाइटी के जो सस्ती रेट पर उनको मिल जाए, और सस्ते के चक्कर में वो कई बार अपनी जान जोखिम में भी डाल लेता है। अजीत जी, आप कुछ कह रहे थे?
मैं बिल्कुल सोगानी जी की बात से थोड़ा सा ताल्लुक़ रखता हूँ। जैसे आप फरमा रहे थे कि छोटे व्यापारी की जो वो लैंड खरीदते हैं वो सर्च टाइटल प्रॉपर नहीं होता है, उनके ग्राहक भी जो होते हैं वो भी चाहते हैं कि वो बड़े ग्रुप से जुड़े, बड़े नाम से जुड़े। इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन मेरा इसमें ये कहना है, जैसे राजस्थान सरकार या भारत सरकार जो रेरा लाई है और जिसमें आप लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं as a builder, as a coloniser या एज ए प्रॉपर्टी ब्रोकर, तो जो अप्रूव्ड आपके रेरा के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो विद ब्रोकर हो, कॉलोनाइजर हो या एजेंट हो, उनके लिए आप लोगों को कोई छोटे फंडिंग या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को कुछ दिशा निर्देश देने चाहिए ताकि वो अपना काम अपने लेवल पे जो भी करना चाहें वो कर सके।
जी,
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। जिस प्रॉपर्टी डीलर की प्रॉपर्टियों के टाइटल डीड सही हैं और सही लोकेशन पर वो खड़ा कर रहा है प्रॉपर्टी को, तो बैंकें तो बहुत तत्पर रहती हैं लोन देने के लिए।
बिल्कुल सोगानी जी, आपने सही कहा कि यदि टाइटल क्लियर है तो बैंक के लोन देने को तत्पर रहती है, बशर्ते उनका टाइटल क्लियर हो और बशर्ते जो लेने वाला हो वो सारी अहर्ताएं पूरी करता हो।
और अभी और मैं बताऊं आपको, हम्म। हम्म।
चर्चा मुद्दा है में चर्चा जारी रहेगी, लेकिन मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका पुनः स्वागत। हम बात कर रहे थे मुद्दा है गर्म में कर्ज का बढ़ता मर्ज और लगातार बढ़ती आत्महत्याएं। गुड़ साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, क्योंकि जब सोगानी जी ने कहा कि अगर टाइटल क्लियर है तो बैंकों को लोन देने में कोई परेशानी नहीं आती है, बस शर्तें वो योग्यता पूरी करे, जो जो शर्तें जो रखी होती है बैंक ने उनको पूरा करे।
नीरज जी, मैं इसमें आपका ध्यान वास्तविकता की तरफ लाना चाहूँगा। जैसा मैंने मेरे पिछले बयान में कहा था कि मैं चाहता हूं कि रेरा में जो रजिस्टर्ड कॉलोनाइजर या छोटे बिल्डर या एजेंट्स हों, उनके लिए भी कोई फाइनेंशियली टाइप का अपन को प्रावधान रखना चाहिए, गवर्नमेंट को कोई पॉलिसी बनानी चाहिए। साहब जैसा फरमा रहे हैं, लोन लेने के लिए अगर आप प्लॉट में लेना चाहते हैं तो अगर आप सर्विस एम्प्लॉय हैं, आपका टाइटल क्लियर है तो आपको मिल जाएगा। मैं एक व्यापारी के लिए बात कर रहा हूँ, व्यापारी के लिए ऐसी कोई पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है। छोटे व्यापारी के लिए वो सिर्फ मॉर्गेज लोन हो सकता है कि ज़मीन अगर आपकी खुद की है तो आप उसको मॉर्गेज करके कंस्ट्रक्शन लोन तो आप बना सके। तो एक जैसे अपन कहें एक स्टार्टर टाइप में, तो वैसा कोई प्रावधान नहीं है रियल एस्टेट में, और सरकार को चाहिए कि वो इस और ध्यान दे।
मार्केट की क्या स्थिति है अजय जी इस समय?
मार्केट इसमें कोई दो राय नहीं है, मार्केट अभी प्रॉपर्टी का व्यवसाय पूरी तरह क्लैश है और बाहरी क्षेत्रों में तो काम बिल्कुल नहीं हो रहे हैं, लेकिन जहां एंड यूजर्स हैं वहां काम हो रहे हैं। ये है।
सोगानी जी, अभी लोन का जो चल रहा है मामला, आर्थिक मंदी का, जब नोटबंदी आपने कही, नोटबंदी के साथ साथ में जो बाद में जीएसटी लगा, अब ये प्रॉपर्टी डीलर्स पर रेरा भी एक आ गया है। रेरा को लेकर आपको क्या लगता है, रेरा में कुछ फायदा होने वाला आपको? ये सरकार का जो कानून आ रहा है आप लोगों के लिए घातक सिद्ध होगा?
रेरा में मैं मैं नीरज जी कहना चाहूँगा, रेरा में जो आप लोगों के जो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है सरकार की तरफ से, इसमें सभी को फायदा होने वाला है, चाहे बिल्डर हो, चाहे ब्रोकर हो, चाहे वो कस्टमर हो।
जी,
कस्टमर को इवन ज़्यादा फायदा है इसमें। लेकिन थोड़ा सा सरकार जो भी पॉलिसीज या जो भी लाती है इंप्लीमेंट करते हैं, तो उससे पहले अगर उनके अवेयरनेस का प्रोग्राम चलाया जाए, ताकि जो भी इससे जुड़े हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर वो इससे अवेयर होंगे तो अच्छी तरीके से इस पॉलिसी, किसी भी पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन हो सकता है। जैसा अभी हम देखें कि रेरा में अभी मैं चार पाँच दिन पहले गया था दफ्तर में, वहाँ पे नगर नियोजन के, तो वहाँ पाँच सौ उनतालीस या पाँच सौ उनतालीस के आसपास फाइलें पेंडिंग पड़ी है रेरा रजिस्ट्रेशन के लिए। तो अगर इसी को हम पहले थोड़ा सा एजुकेशन या इंफॉर्मेशन हम प्रॉपर प्रोवाइड करते तो मुझे लगता है कि पेंडेंसी नहीं रहती और रेरा में रजिस्ट्रेशन प्रॉपरली हो पाते और जो भी बिल्डर्स या जो भी वेंडर अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाह रहे हैं वो स्मूथली करते और ये काम बड़ी आसानी से सक्सेसफुली किया जा सकता है। अभी भी
बिल्कुल आपने सही कहा, कहीं ना कहीं सरकार को जागरूकता बढ़ाने के लिए भी काम करना चाहिए था कि क्योंकि कई बार जानकारियों के अभाव में लोग उस योजना का फायदा नहीं उठा पाते हैं।
जागरूकता बनाने की ज़रूरत है।
सोगानी साहब, जिस तरह की बात आ रही है कि जो लगातार जो कर्ज बढ़ता जा रहा है, ब्याज बढ़ता जाता है और व्यापारी उस स्थिति में वो कोई भी गलत कदम उठाने को तैयार होता है, सरकारें किसानों के कर्ज माफ करती है, ऐसे स्थिति में जब ये हालात बन रहे हैं तो क्या सरकार किसी तरह की रियायत दे सकती है? क्योंकि आर्थिक मंदी का जो दौर है उससे लोग वापस बाहर निकल जाएं, तब तक के लिए कोई राहत की घोषणा कर सकती है सरकार?
आप किसानों के बारे में बात करना चाहते हैं या बिल्डर्स के बारे में?
नहीं, मैं किसानों के साथ साथ एक जो व्यापारी है, व्यवसायी है, हाँ।
किसानों का तो मैं बताऊं आपको कि गवर्नमेंट राज्य स्तरीय लेवल पर और केंद्रीय स्तर लेवल पर जो भी कृषि ऋण दे रही है, अगर वो समय समय पर चुकाता है तो चार प्रतिशत ब्याज यानी छियाना सैकड़ा, इससे सस्ता ब्याज और कहाँ मिलेगा आपको? उस उतने सस्ते ब्याज से वो अपनी फसलें ले सकता है। दूसरा, समय समय पर अगर अकाल पड़ता है या और कुछ अनावृष्टि होती है, अतिवृष्टि होती है, तो उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रावधान रखा हुआ है बीमा करने का, तो उनकी फसलों का बीमा होता है।
नहीं, मेरा सुबह से सिर्फ सवाल इतना सा था क्या कि जो आर्थिक मंदी का दौर है, जैसे आपने कहा छह महीने साल भर, तो कुछ बैंकों को ब्याज, बैंकों से जो वसूली है उसमें सरकार की तरफ से रियायत मिल जाएगी, आप साल भर किसी तरह की वसूली नहीं करेंगे, साल भर बाद में आप वसूली करेंगे जब तक हालात सामान्य हो जाए, ऐसा भी कुछ हो सकता है?
मैंने आपको बताया अगर वो ओवरड्यू चल रहा है तो उसका रीशेड्यूलिंग के लिए प्रावधान है, पूरे पूरे प्रावधान है।
जी,
लेकिन ये तो अनसर्टेनिटी है ना कि पांच महीने ये स्थिति रहेगी, छह महीने रहेगी।
लेकिन एक समय काल मिल जाए तो उसमें आदमी को सर्वाइव करने का मौका मिल जाता है।
हाँ, समय काल अब अगर वो इस मौजूदा समय में ओवरड्यू में चल रहा है तो वो एप्लीकेशन दे करके वो रीशेड्यूल करा सकता है अपना।
जी। अजीत जी, जिस तरह की बात आई है कि रीशेड्यूलिंग करा सकता है और एक मौका उसको मिलता है, बशर्ते उसको उस जो है उनकी जो नियम कायदों की जानकारी हो।
जी।
आपको क्या लगता है पिछले जो साल भर जो निकला है उसमें प्रॉपर्टी का जो हम देखते थे कि बहुत ज़्यादा शॉप्स खुल गई थी, दुकानें खुल गई थी, शत प्रतिशत बंद हो चुकी है, जो वहाँ पे लोग काम कर रहे थे कारोबार उनका छिन चुका है और ऐसी स्थिति में बेरोजगारी का लोगों को सामना करना पड़ रहा है। और जो पहले हर तीसरा आदमी कहता था कि प्रॉपर्टी का कारोबार कर रहे हैं, तो शायद लगता है सबसे ज़्यादा असर इसी व्यवसाय पर पड़ा है इसका।
नीरज जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि अभी अगर अपन राजस्थान परिप्रेक्ष्य में बात करें तो यहाँ हम देखेंगे कि कोई बड़ी इंडस्ट्री या ऐसा कोई बड़े जोन नहीं है, तो मोस्टली हमारे राजस्थान में और जयपुर में, स्पेशली राजस्थान में ज्वेलरी और रियल एस्टेट का ही काम, और रियल एस्टेट चूँकि पिछले कुछ सालों में जोरों पर था और अभी जो भी क्लैश हो ड्यू टू डिमोनेटाइजेशन, जीएसटी या कोई और जो भी आर्थिक मंदी का असर रहा, तो बिल्कुल इसमें प्रभावित हुए हैं कई व्यापारी और कई व्यापारियों ने इसमें क्विट भी किया है। लेकिन मेरा इसमें केंद्र सरकार या राज्य सरकार से एक कहना है, मैं एक सुझाव है कि हमको एक सोचना पड़ेगा कि इकोनॉमी कैसे चले, चाहे वो छोटा व्यापारी हो, किसी भी तबके का हो, किसी भी वर्ग से हो, किसी भी धंधे में हो, किसी व्यापार में हो, क्योंकि अगर ऐसा होता रहेगा तो ये बहुत ही विकट स्थिति बन सकती है हमारे सामाजिक परिप्रेक्ष्य में देखें तो, क्योंकि पूरा एक परिवार जो प्रभावित हुआ है। और मैं कहूँगा कि उनके सुसाइड या उन कर लेने से इस समस्या का अंत नहीं हुआ है। जो लोग भी उनसे पैसे मांगते थे या जो भी उनका लेन देन था, अब वो भी प्रभावित हुए हैं। तो ऐसे क्विट कर देना किसी समस्या का हल नहीं है। और मेरा ये कहना है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं।
बिल्कुल सही बात कही आपने, सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। सोगानी साहब, क्या बैंक और जो दूसरे जो आपने कहा कि जो जो निजी फाइनेंस कंपनियाँ हैं, अपने पैसे की वसूली के लिए आदमी के साथ इस तरह का व्यवहार भी कर सकती है जिससे कि वो प्रताड़ित हो जाता है मानसिक रूप से, और मानसिक रूप से सामाजिक रूप से प्रताड़ित हो जाता है, और फिर उस दृष्टि में वो उस तरह का कदम उठाता है जो कुछ समय पहले डूंगर राम ने उठाया।
देखिए, जो डूंगर राम का केस है वो तो आप सबने अखबार में पढ़ा होगा अच्छी तरह से। उसने तो किसी महंत से एक प्राइवेट तरीके से कहीं से पैसे लेकर के उसको दिया। उसकी एक जो मंदिर की माफी की जमीन थी जहाँ आश्रम बना रखा था, उसको एक उसके ऊपर एक प्रॉपर्टी डेवलप करना चाहते थे। ये सब गलत तरीके से जो काम करते हैं उन्हीं को ये अंजाम भुगतना पड़ता है। आप देखिए, उसने एक गौर सरकारी जमीन पर शायद वो आश्रम बना रखा है, उस आश्रम को खरीदने के लिए कई प्रॉपर्टी डीलर उसके पीछे लगे हुए हैं और उनमें से ये डूंगर राम भी एक था, समझे ना। इसके लिए उसने उनको एडवांस पेमेंट कर दिया कहीं से उधार ले लो करके, और जब वो चीज़ पता है कि हमें इसके टाइटल डीड सही नहीं है, ना सही हो सकते हैं, तो ऐसी प्रॉपर्टी वगैरह के अंदर घुसता है आदमी कोई, तो विवेक थोड़ी है उसका, कोई अविवेकपूर्ण कार्य करता है तो उसका अंजाम तो बुरा होना ही होना है।
बिल्कुल सोगानी जी, आपने कहा कि अविवेकपूर्ण कार्य करता है तो उसका अंजाम भी भुगतना पड़ता है, लेकिन क्या निजी फाइनेंस कंपनियों को निजी जो पैसा जो देते हैं उनको उनको वसूली के लिए मैन हैंडलिंग जैसा काम करना आ, उनको अधिकार है क्या?
बिल्कुल कोई अधिकार नहीं है। इसके लिए बार बार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अखबारों तक में एडवर्टाइजमेंट देती है कि वो इस तरह का कोई निर्दयतापूर्ण कार्य कर नहीं सकते। कई बार हम आज के पाँच सात साल पहले देखते थे कि रोड पर आप कार चला रहे हैं और फाइनेंस कंपनी वाले रोड पे ही लाल बत्ती पे गाड़ी आपकी देखते ही जिस पे कि ओवर ड्यू चल रहा है, किस्तें नहीं आ रही है, गाड़ी को एक तरफ ले गए, चाबी निकाल लेते थे। लेकिन अब इन पिछले चार पाँच साल में आपने ये ऐसी घटनाएं नहीं सुनी होगी। उन पे बहुत बड़ा अंकुश गवर्नमेंट ने लगा रखा है और अगर कोई इस तरह का कार्य करता है तो एफआईआर लॉन्च करा करके जो प्रताड़ित व्यक्ति है वो उनको जेल में डलवा सकता है। तो ये ऐसे कार्य जो हैं, लेकिन जो बहुत ही निकृष्ट एन बी एफ सीज हैं, बहुत निकृष्ट लेवल की, कि जो, जो जिसके जो संचालक हैं या जो भी जिन्होंने पैसा लगा रखा है, वो अगर गुंडे बदमाश हैं तो वो तो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और ऐसे व्यक्ति ही, ऐसी फाइनेंस कंपनियां ही जिनकी कोई आमदनी नहीं, कोई कुछ नहीं, और जो ऐसे व्यक्तियों को फाइनेंस करने के लिए तैयार रहते हैं। वो जानते हैं कि जितनी किस्तें आ जाए तो अच्छा है, उसके बाद उसकी प्रॉपर्टी, चाहे वो कार हो, चाहे स्कूटर हो, चाहे मोटरसाइकिल हो, चाहे उसका कोई छोटा मोटा घर हो, हड़प लेंगे, फिर उसको बेचेंगे आराम से। तो दोनों ऐसे ही व्यक्तियों को ऐसे ही फाइनेंसर मिलते हैं कि जो गुंडे बदमाश हैं, एन बी एफ सी चला रखी हैं, तो वो ऐसे हरकतें करते रहते हैं। लेकिन जो अच्छी एन बी एफ सीज हैं वो शिष्टतापूर्ण कार्य करती हैं, शिष्टतापूर्ण आपसे व्यवहार करती हैं और अच्छे तरीके से पैसा वसूल करती हैं। नहीं होती है तो उसको बिठा करके
लेकिन सोगानी जी, कहा यह जाता है कि फाइनेंस कंपनियां तो चलती ही गुंडे बदमाशों के जोर पर है।
<laughs> उसका तो कोई इलाज नहीं है साहब।
आ, अजीत जी, क्योंकि आप लोग भी इनसे आपका पाला ज़्यादा पड़ता है, नज़दीकी पड़ता है, और आप लोगों का जो पाला पड़ता है वो इसी तरह की कंपनियों से पड़ता है और शायद इसी का दंश झेलना भी पड़ता है।
जी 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 नीरज जी, बिल्कुल बिल्कुल नीरज जी सही कह रहे हैं आप। इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार को कोई ना कोई विभाग या कोई एक मॉनिटरिंग कंपनी या मॉनिटरी एजेंसी बनानी चाहिए।
लेकिन व्यक्ति खुद आगे जाके फंसे इनके चुंगल में, तो सरकार क्या करेगी, मुझे बताइए आप।
अब देखिए नीरज जी, ऐसा है पा, पालन पोषण के लिए व्यापारी को काम करना ही करना है। अब यह है किसी की महत्वाकांक्षा कम या ज़्यादा हो सकती है, और मेरा तो यही सुझाव या मेरा निवेदन है कि सभी व्यापारी भाइयों से कि हम जितना अफोर्ड कर सकते हैं उससे अगर हम लिमिट में ही थोड़ा काम करें ताकि ज़्यादा महत्वाकांक्षा को थोड़ा का लिमिट में रखें, तो इस तरह की परिस्थिति को अवॉइड किया जा सकता है। पर सरकार को भी चाहिए कि अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो उनको उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है।
बिल्कुल सही कहा अजीत जी आपने कि कहीं ना कहीं सरकार भी यदि आर्थिक मंदी के चलते व्यापारियों को कुछ रियायत दे, मैं सिर्फ जो है प्रॉपर्टी कारोबारी के लिए नहीं कह रहा, अन्य व्यापारियों के लिए भी कुछ रियायत दे, तो हो सकता है वो सर्वाइव करने का उनको एक अवसर मिल जाए। क्योंकि जिस तरह का माहौल चल रहा है इस समय सभी जो व्यापारी कारोबारी है, आम आदमी इस आर्थिक मंदी की मार से परेशान है और उनको किसानों की आत्महत्याओं की तरह कहीं उस ओर नहीं बढ़ना पड़े, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं कुछ उनको सुधार करने की आवश्यकता है। आप दोनों स्टूडियो पधारे, अजीत जी आपका भी, सोगानी जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद, नमस्कार।